नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, कई बार ऊंचे ओहदे पर बैठे हुए लोगों को यह भ्रम हो जाता है कि वो सर्वोच्च न्यायालय के आदेशों की धज्जियां उड़ा सकते हैं, उसका उल्लंघन कर सकते हैं, उसे इग्नोर कर सकते हैं। और ये भ्रम मौजूदा दौर में, मौजूदा निजाम के दौर में ये बढ़ता हुआ ही जा रहा है। कई सारी ऐसी संस्थाएं और कई सारे संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोग सर्वोच्च न्यायालय के आदेश की अवहेलना करने में एक दूसरे से कंपटीशन करते हुए दिख रहे हैं। बार बार Supreme Court को सख्त होना पड़ रहा है, लेकिन Supreme Court की सख्ती के बावजूद Supreme Court अब इस हालात में आ पहुंचा है कि कोई भी एक दिन, कोई भी एक कड़ा फैसला इस देश में बड़े से बड़े संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति की धज्जियां उड़ाकर रख सकता है। और आज Supreme Court में ऐसा ही हुआ है, Maharashtra के स्पीकर के मामले पर हुआ है, क्योंकि आज से चार दिनों पहले सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि मंगलवार के दिन एंटी डिफेक्शन लॉ, दल बदल कानून के मुद्दे पर, Maharashtra में शिवसेना विधायकों की अयोग्यता के मुद्दे पर, एकनाथ शिंदे गुट के सोलह विधायकों की अयोग्यता के मुद्दे पर कौन सी टाइमलाइन Maharashtra के स्पीकर राहुल नार्वेकर ने तय की है, यह सर्वोच्च न्यायालय को बताया जाए। आज तक Supreme Court में सुनवाई के वक्त तक कोई टाइमलाइन नहीं दी गई। यहां तक कि उनकी तरफ से, Maharashtra सरकार की तरफ से जो वकील पेश हुए थे सॉलिसिटर जनरल, वो Supreme Court में एक तरह से गिड़गिड़ाते हुए नजर आए कि एक और मौका दे दीजिए। और इसके बाद Justice Chandrachud की बेंच ने साफ-साफ कह दिया कि आखिरी मौका दे रहा हूं, तीस अक्टूबर वो डेडलाइन है जिस दिन ये बताना होगा कि कितने दिनों के अंदर Maharashtra विधानसभा अध्यक्ष विधायकों की अयोग्यता पर फैसला करेंगे। उसके बाद कोई टाइमलाइन नहीं, न्यायालय खुद फैसला करेगा। इस मामले को लेकर सर्वोच्च न्यायालय की सख्ती के कारण भी समझ में आते हैं दोस्तों। सर्वोच्च न्यायालय यूं ही सख्त नहीं हुआ है। ग्यारह मई दो हज़ार तेईस यानी तकरीबन पांच महीने पांच दिन पहले, एक सौ पचपन दिन पहले सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश दिया था कि रीजनेबल टाइम फ्रेम में इस मामले को, यानी एक व्यावहारिक और नियत समय सीमा में इस मामले का निपटारा किया जाए। लेकिन Maharashtra के विधानसभा अध्यक्ष हैं कि उनको व्यावहारिक और नियत समय सीमा का पता ही नहीं है। Maharashtra के विधानसभा अध्यक्ष की स्थिति हो गई है इस तरह की कि वो एंडलेस इस मामले को खींचे जा रहे हैं। जब तक मर्जी, जब तक ये विधानसभा चलती रहेगी तब तक उनकी कार्रवाई चलती रहेगी, ऐसा लग रहा है। Supreme Court को भी लग रहा है, साफ साफ सर्वोच्च न्यायालय कह भी रहा है कि क्या इसे विधानसभा के कार्यकाल तक ले जाया जाएगा।
क्या इसे लोकसभा चुनाव के पहले नहीं निपटाया जा सकता? इस तरह की बातें कहने पर यदि सर्वोच्च न्यायालय मजबूर हो रहा है तो निश्चित तौर पर Maharashtra में विधानसभा अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठे हुए व्यक्ति और उनके पीछे उनको ताकत देने वाली सियासी ताकतें कहीं ना कहीं Supreme Court के सामने जिस ढिठाई से खड़ी है, वो ढिठाई आने वाले वक्त में उस प्रकार की जो कोशिशें हैं, जो कोशिशें जिसको एक कुत्सित कोशिश कहा जा सकता है, जिसको एक नापाक कोशिश कहा जा सकता है, क्योंकि जिस देश में न्यायपालिका, विधायिका और कार्यपालिका सभी एक दूसरे के जुरिस्डिक्शन का सम्मान करते हुए नजर आते हैं, सभी एक दूसरे के संवैधानिक दायरे का सम्मान करते नजर आते हैं, उस संवैधानिक दायरे को यदि विधानसभा अध्यक्ष जैसे बेहद जिम्मेदार पद पर बैठे हुए लोगों की तरफ से ब्रीच किए जाने की, उसकी अवहेलना किए जाने की कोशिशें होती है, तो याद रखिए 30 अक्टूबर दो हज़ार ती-, दो हज़ार तेईस वो तारीख हो सकती है जिस तारीख को एक विधानसभा अध्यक्ष के चक्कर में, एक राज्य के विधानसभा अध्यक्ष के लेट लतीफी की वजह से इस देश में विधानसभा अध्यक्षों के लिए एक नई गाइडलाइन Supreme Court की तरफ से देने की नौबत आ जाए और फिर उसके बाद दूसरे राज्यों के विधानसभा अध्यक्षों के सामने भी उस गाइडलाइन को फॉलो करना उनकी मजबूरी बन जाएगा। तो ये फैसला सर्वोच्च न्यायालय अब करने की तरफ बढ़ता हुआ दिख रहा है। सबको याद होगा कि इस पूरे मामले की शुरुआत कहां से हुई थी। इस पूरे मामले की शुरुआत जून 2022 में हुई थी, जब शिवसेना के विधायक एक एक कर पहले सूरत और फिर सूरत के बाद चार्टर्ड प्लेन से गुवाहाटी पहुंचते चले गए। गुवाहाटी एयरपोर्ट की स्थिति तो उस जून महीने में ऐसी थी कि वहां लग रहा था कि एयरपोर्ट पे कोई battery rickshaw, chartered plane battery rickshaw की तरह वहां खड़े हुए थे। एक प्लेन आ रहा था, दूसरा जा रहा था। एक एक विधायकों को लेकर के वहां जिस होटल में ले जाकर रखा जा रहा था और जिस तरह से उनकी खिदमत की जा रही थी, भारतीय लोकतंत्र के इतिहास में इससे बड़ी हॉर्स ट्रेडिंग जिसे कहा जाए किसी ने सुनी नहीं होगी कि वहां पर जाकर विधायकों को एक तरह से तमाशा बना दिया गया और उसके बाद उन विधायकों को गोवा लाया गया, विधायकों के गोवा लाने के बाद मुंबई लाया गया और बिना किसी समर्थन वापसी के पत्र के विपक्ष के नेता, उस वक्त के विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस के कहने पर राज्य के राज्यपाल ने फ्लोर टेस्ट के लिए उद्धव ठाकरे को कह दिया कि आप बहुमत साबित कीजिए। Supreme Court से इस मामले पर बहुत तल्ख टिप्पणियां आई। राज्य के राज्यपाल विपक्ष के नेता के कहने से किसी राज्य में बहुमत सिद्ध करने का आदेश देना शुरू कर देंगे। किसी भी सरकार के लिए क्या विपक्ष का नेता तय करेगा कि बहुमत का परीक्षण किया जाए?
ये सारी चीजें मौजूदा दौर में जो हो रही है, उस वक्त में भगत सिंह कोश्यारी जो उस वक्त राज्य के गवर्नर थे, उनके द्वारा निष्पक्षता का पालन करने में हुई चूक की वजह से हो रही है। उसके बाद एक एक करके 40 के करीब विधायकों को जुटाया गया। उनके बाद, उसके बाद फ्लोर टेस्ट के लिए कहे जाने के बाद एक बेहद इमोशन सोक्ड स्पीच के बाद उद्धव ठाकरे ने इस्तीफा दिया और नई सरकार बनने का रास्ता साफ हुआ। सर्वोच्च न्यायालय की टिप्पणी तो तब इतनी तल्ख थी, इतनी तल्ख थी कि Supreme Court ने साफ-साफ उस दौर में सुनवाई के दरमियान कह दिया था कि यदि उद्धव ठाकरे ने इस्तीफा नहीं दिया होता तो उस सरकार को हम बहाल कर देते, यानी उन्होंने खुद ही इस्तीफा दे दिया। अब मामला यहां तक पहुंचा है कि एंटी डिफेक्शन के मामले पर फैसला नहीं लिया जा रहा है। 11 मई के जजमेंट में Supreme Court ने साफ-साफ कहा था कि Maharashtra में असली व्हिप उस दिन के व्हिप को माना जाएगा, उस दिन के शिवसेना के व्हिप को माना जाएगा असली व्हिप जिस दिन ये टूट हुई थी, यानी उद्धव ठाकरे गुट के व्हिप को असली व्हिप माना जाएगा और उनके व्हिप के, उनके व्हिप के द्वारा दी गई सूचना के आधार पर अयोग्यता की कार्रवाई आगे बढ़ेगी। आज तक हुआ क्या? सब जानते हैं कि राहुल नार्वेकर किस गठबंधन के विधायक हैं। वो मौजूदा सत्ताधारी गठबंधन के विधायक हैं और सत्ताधारी गठबंधन के विधायक हो, होने के बाद वो विधानसभा अध्यक्ष है। इसका मतलब ये नहीं है कि विधानसभा अध्यक्ष पक्षपातपूर्ण निर्णय करने के मामले में सारी सीमाओं को लांघ दे। सर्वोच्च न्यायालय इसी चीज को देख रहा है और इस मामले में माननीय सर्वोच्च न्यायालय का पेशेंस टेस्ट करने, धैर्य की सीमा को का परीक्षण करने की जो कोशिश होती हुई दिखती प्रतीत हो रही है, खासकर Maharashtra के विधानसभा स्पीकर के द्वारा, वो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं भारतीय लोकतंत्र के लिए इसे बहुत जायज नहीं ठहराया जा सकता। 30 अक्टूबर को माननीय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा एकनाथ शिंदे समेत इन 16 विधायकों पर फैसला किस टाइम फ्रेम में होगा, ये बताने में अगर असमर्थता उस दिन भी जता दी गई विधानसभा अध्यक्ष की तरफ से, तो यकीन मानिए आने वाले वक्त में Maharashtra की सरकार जो कई तरह के संवैधानिक संकटों से घिरी हुई है, कई प्रकार के विवादों में घिरी हुई है, कई टूटे हुए दलों के सहारे जो सरकार चल रही है और उस टूट को अब तक वैधानिकता भी नहीं मिली है, उस टूट को लेकर के जिस प्रकार के संवैधानिक सवाल है, इन संवैधानिक सवालों के इर्द गिर्द यदि भारत में पूरा एंटी डिफेक्शन लॉ ही 30 अक्टूबर के बाद सवालों के घेरे में खड़ा हो जाए तो आने वाले वक्त में न तो किसी ऑपरेशन लोटस की गुंजाइश मच जाएगी और न ही किसी भी प्रकार से सरकार बनाने गिराने के खेल के लिए नि-, नि-, निकट भविष्य में कोई संभावना दिखेगी। इसलिए भी नहीं दिखेगी क्योंकि Supreme Court अगर कोई कड़ा फैसला लेने पर मजबूर हो गया तो फिर विधानसभा अध्यक्ष को जो संवैधानिक अधिकार मिले हुए हैं, जिस प्रकार से उस पद की गरिमा का ध्यान अब तक रखा जा रहा है, उस गरिमा को यदि Supreme Court में खुद एक विधानसभा अध्यक्ष की गतिविधियों की वजह से तार तार होने की नौबत आ रही है, तो Supreme Court इस देश में सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन Supreme Court इस स्थिति को बर्दाश्त नहीं कर सकता कि जो इस देश में संवैधानिक पद है, विधानसभा अध्यक्ष जैसे पद, उस पद की गरिमा को तार तार होते हुए Supreme Court अपनी आंखों के सामने नहीं देख सकता। 30 अक्टूबर को यह तय हो जाएगा कि Maharashtra में एकनाथ शिंदे की विधायकी रहेगी या नहीं रहेगी। 30 अक्टूबर को यह तय हो जाएगा कि अजीत पवार की बगावत को संवैधानिक मान्यता मिलेगी या नहीं मिलेगी। 30 अक्टूबर को यह तय हो जाएगा कि 50 खोखे एकदम ओके ओके के कथित नैरेटिव के सहारे Maharashtra में जिस प्रकार का जनमत तैयार हो रहा है, वो जनमत मौजूदा विधायकों पर ईडी की ईडी की तरफ से जो तलवार लटकी हुई दिखती है, उस ईडी की तलवार पर भारी है या नहीं है। और 30 अक्टूबर को ही यह तय हो जाएगा कि आने वाले वक्त में Maharashtra में जनमत गंवा चुकी सरकार सिर्फ संख्या बल के आधार पर Maharashtra चलाने की बजाय जो किसी प्रकार से सरकार को घसीटने की कवायद में लगी हुई है, एक मुख्यमंत्री, दो उप मुख्यमंत्री, इसके साथ जो सियासत चल रही है, एक भारतीय जनता पार्टी और दो, दो टूटा हुआ धड़ा, एक एनसीपी से एक शिवसेना से, इस टूटे हुए धड़े के सहारे जो सियासत चलाने की कोशिश हो रही है, इस सियासत की संवैधानिकता कितनी है, इस सियासत की लाइफ कितनी बची हुई है, और इस सियासत के लिए लोकसभा चुनाव अपने कार्यकाल में एकनाथ शिंदे, देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार के इस त्रिकोणीय गठबंधन के द्वारा करा पाना संभव होगा या नहीं होगा, ये 30 अक्टूबर को तय होगा। एकनाथ शिंदे की बदनामी काफी हुई, अजीत पवार की बदनामी काफी हुई, देवेंद्र फडणवीस का तो डिमोशन तक हो गया। भारतीय जनता पार्टी रोज बरोज Maharashtra में अपना जनाधार गंवाते हुए दिख रही है, लेकिन इन सब के बीच मर्यादा जिसकी तार तार हो रही है, वो मर्यादा इस देश में और किसी की यदि तार तार हो तो वो उतना बड़ा मुद्दा नहीं है जितना बड़ा मुद्दा ये है कि विधानसभा अध्यक्ष यानी कि सदन की अध्यक्षता करने वाले सर्वोच्च पीठासीन पदाधिकारी की मर्यादा यदि तार तार हो रही है, वो भी एक विधानसभा अध्यक्ष की गतिविधियों की वजह से, तो कहीं ना कहीं यह पूरा मामला आने वाले वक्त में बेहद ही खतरनाक मोड़ पर जाता हुआ दिख रहा है। क्योंकि संवैधानिक पेचीदगियों को सुलझाने में कई बार मामले वहां तक पहुंच जाते हैं कि किसी ने सोचा नहीं होगा कि कितना बड़ा जजमेंट आ जाएगा। एक दौर में केशवानंद भारती ने भी नहीं सोचा होगा कि अपने जिस मठ के विवाद को लेकर वो केरल से दिल्ली तक पहुंचे थे, वो मठ का विवाद इस देश में संविधान संशोधन करने की सरकारों की शक्तियों को सीमित करवा देगा, मूल ढांचे के पूरे के पूरे सिद्धांत को प्रतिपादित करा देगा और आने वाली सरकारों के ऊपर संविधान और संविधान की मान्यताएं इस कदर सरकार के नीतियों और निर्णयों को लेकर के सबसे पहले ध्यान में रखनी जरूरत के साथ साथ मजबूरी भी बन जाएगी कि बहुत सारे राजनीतिक दलों के, बहुत सारे लोगों के अपने एजेंडे, बहुत सारे दलों के और लोगों के वैचारिक एजेंडे कहीं ना कहीं धूल धूसरित होते हुए नजर आएंगे। Maharashtra के विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर के मन में यदि केशवानंद भारती की तरह संविधान की किताबों में अमर होने की कोई अगर व्याख्या हो, तो दिमाग में कुछ इस तरह की चीज़ें हों, तो मैं नहीं जानता, लेकिन जो भी होगा कहीं ना कहीं कसौटी पर विधानसभा अध्यक्ष की प्रतिष्ठा है। और विधानसभा अध्यक्ष की प्रतिष्ठा यदि कसौटी पर है, वो भी न्यायालय में और देश के सर्वोच्च न्यायालय में चीफ जस्टिस के बेंच में यदि उन पर सवाल उठ रहे हैं, तो ये सवाल आने वाले वक्त में Maharashtra की पूरी सियासत के सवालों को नए सिरे से पुनर्परिभाषित कर दे, किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। तो फिलहाल हम इंतजार करते हैं 30 अक्टूबर का, उस तारीख का जो तारीख किसी के लिए खुशियां लेकर आएंगी तो किसी के लिए एक जलजले से कम नहीं होगा। ये अलग बात है कि उस तारीख के पहले ही यदि Supreme Court में Maharashtra विधानसभा अध्यक्ष अपनी न्यायालय की अवहेलना की आदत से बाज आते हुए कोई अगर पिटीशन फाइल कर दे, कोई समय सीमा तय कर दे और उस समय सीमा से Supreme Court सहमति जता दे, तब ये माना जाएगा कि वाकई विधानसभा अध्यक्ष को कि देर आयत दूर दुरुस्त आयत आयत की पद्धति को अपनाते हुए उन्होंने कहीं ना कहीं संवैधानिक मर्यादाओं की रक्षा की दिशा में कदम उठाया। तो देखते हैं करते क्या है, जो भी करेंगे उस पर हमारी नज़र बनी रहेगी। और Maharashtra की सियासत 2024 की सियासत को किस तरह से परिभाषित कर रही है, ये बताने के लिए सिर्फ इतना ही काफ़ी है कि Maharashtra और बिहार मौजूदा दौर में नरेंद्र मोदी की सियासत, गुजरात लॉबी की पूरी की पूरी सत्ता और आरएसएस की पूरी की पूरी बुनियाद को हिलाने की कुव्वत मौजूदा दौर में रखे हुए है। और ये बुनियाद कितनी हिली है, कितनी हिलने वाली है, कुछ संवैधानिक पहलुओं से, कुछ सर्वोच्च न्यायालय के कड़े दिशा निर्देशों निर्देशों की वजह से, उसके बाई प्रोडक्ट की वजह से, और कुछ इस देश की सियासी परिस्थितियों की वजह से। तो इन सब परिस्थितियों पर हमारी नज़र बनी रहेगी। फिलहाल हम 30 अक्टूबर पर नज़र रखते हैं और देखते हैं होता क्या है। धन्यवाद।